नमस्कार दोस्तों, Shyam classes ringus में आपका स्वागत है। मैं सुरेश कुमार एक बार फिर से आपके साथ, और आज ड्राइंग पेपर का जो हुआ है उसका सॉल्यूशन लेके आए हैं। तो चेक कर लो क्या बनाना था और आपने क्या बनाकर आए हो। और देखो हर देखो हर क्वेश्चन के अंक कैसे निर्धारित है, यानी मैं आपको बताऊंगा हर क्वेश्चन में दो दो तीन तीन नंबर किस प्रकार के किस भाग के डिवाइड किए गए हैं, तो आपने कितना क्या बना के आए और कितने नंबर तक आपके आ सकते हैं। साथ ही मैं आपको बता दूं, अगर आप चैनल को पहली बार विजिट करें तो सब्सक्राइब करना, जिससे अगली क्लास का आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। साथ ही अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर करना। और मैं आपको बताता हूँ कि आपको पेपर सोल्यूशन से पहले मैं कह रहा था कि सौ परसेंट गारंटी है पूरा पेपर यहीं से आएगा, और वो का वही हुआ है। अभी मैं आपको पूरा क्लियर बताऊँगा कि हमने जो पेपर आपको हल कराई पूरे क्वेश्चन वहीं से आए, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं है। और मैं पूरे पहले वाले पेपरों के मैं आपको यहाँ पर फोटो दिखाऊंगा कि देखो इस पेपर में से एक क्वेश्चन आया है। तो जिसने भी हमारे वीडियो देखे हैं पहले उसको पूरा प्रूफ मिला है। साथ ही मैं आपको बता देता हूँ कि आज शाम को प्रैक्टिकल का और वीडियो अपलोड करेंगे, वहाँ भी आपके जो कल तीन क्वेश्चन आएंगे वो तीनों क्वेश्चन क्लियर करेंगे किस प्रकार क्या आएगा। तो दोस्तों बने रहो वीडियो में लास्ट तक। तो मैं स्टार्ट करता हूँ और देख लो आपने किस प्रकार क्या किया है। तो यही पेपर आया था आपने, मैंने पहले बता दिया। अब दोस्तों देखो ये पेपर आज आपने दिया होगा, पचास नंबर का पेपर था और तीन घंटे का पेपर था। अब इसमें पहला क्वेश्चन है बाल पिन हैमर। बताओ दोस्तों बाल पिन हैमर का आपको एक दो तीन चार बार आपके शॉर्ट पेपर में आए हैं, जो पेपर में हल को आया था। डबल एंडिंग स्पिनर ये भी मैंने आपको बताया था, और फ्री एंड स्पिनर। तो पहला क्वेश्चन तो आपका करेक्ट पड़ रहा है। बात करूँ दूसरा क्वेश्चन, तो ये दूसरा क्वेश्चन में भी आपका देखो डायग्राम अलग है, लेकिन इस प्रकार का मैंने आपको एक सुबह पेपर हल कराया था, नहीं एक नाइट को, तो उसमें इसी प्रकार का था। उसमें क्या था, इसमें जो मिसिंग लाइन है वो क्लियर करनी थी। अब देखो इसमें मिसिंग लाइन कौन सी रह गई, यानी इसमें जो असेंबली मिसिंग लाइन रह गई वो बताओ। देखो दोस्तों ये चौबीस एम एम आ गई, ये चौबीस एम आ गई, ये चौबीस आ गई, लेकिन इसमें देखो इसकी ये चौदह एम एम तो ये इधर दर्शा रही व्यास से, इधर इसकी पंद्रह दर्शा रहा है। तो कुल मिला के आपको इस बीच वाले भाग की टोटल लंबाई तो चौबीस दे रखी है, लेकिन इसकी इस प्रकार ये माप इधर दर्शानी है, बल्कि इस प्रकार के इस वृत्त की माप आपको इधर ये, ये दर्शानी है, और फिर टोटल माप ये आपको चौबीस की इधर है, यानी चौदह की ये है, चौबीस की आपकी ये दर्शानी थी। और किसी प्रकार ने ये डायग्राम इसी प्रकार का बनाना था, यानी एक सौ अस्सी डिग्री पर ये रेखा थी, फिर तीस डिग्री पर ये आपकी वही चौबीस एम एम, फिर ये हाइट पर ये आ गया और इस हाइट पर ये आ गया। यानी नीचे में भी आपको पूरे आंसर कर दिखाऊंगा विथ, वो टेंशन मत करना। तो इस प्रकार ये बनाना था, यहाँ पर वर्ताकार आकृति और ये अंदर जो आकृति जो आपकी इस प्रकार की आकृति इधर थी। तो पहला क्वेश्चन का और दूसरे क्वेश्चन का सोल्यूशन हो चुका है, जो मैंने बताया वही है। अब तीसरा देखो, मैंने इस सिंबल की आपकी एक अलग से क्लास डाली हुई है, किसकी, इसकी। साथ ही मैंने हर आपको जो आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन होते हैं वहाँ पर ही बता रहा था कि आपका first angle projection third angle projection का सिंबल, यानी ये सिंबल जरूर याद करके जाना, क्योंकि सिंबल आपको जरूर बना के अगर आपको मुझे थर्ड एंगल या फर्स्ट एंगल, लेकिन यहाँ तो आपको ये पूछ लिया कि drawing the symbol for first angle projection and third angle projection पर स्पेशली इन बिग डे is चालीस एम यानी चालीस एम पर बनाना था। तो अब इनके बीच में चालीस एम के देखो दोस्तों इसमें क्या बनाना था मैंने आपको पहले बताया, अभी आपको मैं नीचे और दिखा दूंगा वीडियो में कि किस प्रकार बनाना था। तो मैंने आप यहाँ पर चालीस एम दे रखी है, है ना, डाई यानी व्यास, तो व्यास की माप साढ़े दे रखी है। तो इसमें बड़ा वर्त है वो तो चालीस का आएगा, छोटा वर्त कितने का आएगा, बीस का। तो इसी प्रकार ये रेखा आएगी आपकी बीस एम एम की और ये आएगी आपकी चालीस एम की, इसको इससे मिला दो तो ये आपका जो बना है ये फर्स्ट एंगल का प्रतिचिन्ह। अब सेकंड एंगल की बात करो तो सेकंड सॉरी थर्ड एंगल की, तो थर्ड एंगल में पहले बीस एम का वर्त आएगा फिर चालीस एम का वर्त आएगा। इसके केंद्र में निकलती हुई ये रेखा जा रही है, इसमें क्या है कि ये आपकी दो सेमी की और ये आपकी चार सेमी है, इनको इस प्रकार ये बीच का गैप है, ये आप अपनी सुविधा के अनुसार चार सेमी या कितने दे सकते हो, यानी चार सेमी यानी चालीस एम ये तो, तो इस प्रकार ये प्रतिचिन्ह। तो दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपको हल कराया हुआ है, तो भी ये नहीं कह सकते कि सर ये आपने नहीं बताया था। तो तीन क्वेश्चन क्लियर हो चुके हैं। चौथे क्वेश्चन की बात करूँ दोस्तों तो चौथा क्वेश्चन आपका आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन, यानी क्वेश्चन दे रखा है drawing front view, side view, top view in third angle projection of the give objective all dimension are in M M, है ना दोस्तों, यानी सभी मापे आपको एम एम में दर्शाई गई है। तो ये आपका आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन है, तो इससे आपको और तो काफ़ी इजी, यानी मैंने आज तक एग्जाम में इससे इजी आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन नहीं देखा है। तो सबसे इजी आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन था। इसमें इतना ही था कि एक तो आपको ये साइड में ये आदर्श रेखा दिखाई देगी, एक ये प्लान में आदर्श रेखा देगी, बल्कि सामने तो आपकी जो इस प्रकार की आकृति है अभी मैं नीचे आंसर की में दिखाऊंगा, वो इस प्रकार की ये की आ गई, और आपकी साइड में आपकी साइड बीस बाई बीस की ये आ गई, और प्लान आपका एक का ये आ गया। बस साइड में ये दो आदर्श रेखा थी और प्लान में भी ये दो आदर्श रेखा थी। तो इस प्रकार ये पेपर का सॉल्यूशन है। अभी इससे पहले मैं आपको चीज़ क्लियर कर दूं कि कौन से क्वेश्चन में किस प्रकार कितने डायमेंशन रेखा के नंबर है, कितने एरोड के हैं, कितने उसमें वर्किंग कार्य के यानी अक्षर लिखे हैं उनके नंबर थे। तो मैं स्टार्ट करता हूँ, देखो पूरा पेपर डिटेल से करेंगे। आपका जो पहला क्वेश्चन आया था, पहला क्वेश्चन आया था तो इसमें ध्यान रखना पांच भागों में डिवाइड किया गया है। तो पहले लाइन वर्क, यानी जो आपने लाइन खींची है पहले क्वेश्चन में, लाइन वर्क यानी जो आपने फ्री हैंड स्केच बनाया उसका। फिर आ, आ, आ रखा है फिनिशिंग, यानी उसकी फिनिशिंग उसकी सफाई देखी जाएगी। फिर नोट, हाँ दोस्तों देखो सॉरी इसमें साफ दिखाई नहीं दे रहा है, इस थोड़ी सी और हाँ इसमें ये दिखा रही है फिर टोटल मार्क्स इस प्रकार, यानी कुल मिला के इसमें वर्किंग कार्य है और लिंक दे रखी है और नेम इन अलग अलग है, यानी कुल मिला के आपके पहला इसका जो लाइन वर्किंग है, यानी जो आपने डायग्राम बनाया है, दोनों डायग्राम बनाए वो आपके तीन तीन नंबर के, तो छः नंबर तो उसमें पक गए। इसके अलावा उसके जो फिनिशिंग है, सफाई है, उसके आपके दोनों क्वेश्चन के एक एक नंबर डिवाइड किए गए हैं। उसके अलावा इसमें जो नाम दिए गए हैं उनके लिए एक एक नंबर डिवाइड किए गए हैं, ठीक है। इसके अलावा अगला क्वेश्चन है दो नंबर क्वेश्चन, तो दो नंबर क्वेश्चन में दे, दे रखा है इनमें लाइन वर्किंग जो आपने लाइट लाइनिंग वर्किंग की है उसके छः नंबर, आपने जो डायग्राम बनाया है अगर अच्छे से बनाया तो उसके छः नंबर है। इसके बाद में लेटरिंग यानी उसमें जो अक्षर लिखे हैं तो उसके भी दो नंबर है। इसके बाद में ये दोस्तों अच्छे से सफाई से नहीं दिखाई दे रहा है। और ये है आपके जो डायमेंशन रेखा है जो बनाई है, जो इसकी ये आ गई, ठीक है दोस्तों, यानी अलग अलग दे रहे। अब आपका तीन नंबर क्वेश्चन था, तो तीन क्वेश्चन वही लाइन वर्किंग तीन दूनी छः नंबर की हो गई, यानी आपका तीन, तीन नंबर क्वेश्चन कौन सा था, तीन, हाँ वो तीन नंबर क्वेश्चन आपका जो सिंबल वाला था फर्स्ट एंगल थर्ड एंगल, वो उसमें इसके लेटरिंग यानी अक्षर के नंबर हो गए दो नंबर, इसके अलावा उसके जो माप थी वो आपके ये हो गए। तो इस प्रकार दस नंबर का डिवाइडेशन ये है। साथ ही चौथे क्वेश्चन की बात, अब देखो तो दोस्तों चौथा क्वेश्चन क्या, लाइनिंग वर्क, यानी आपने जो लाइन खींची है यानी डायमेंशन रेखा वो चार नंबर की थी, ठीक है, लाइनिंग वर्किंग। अब लाइनिंग वर्किंग यानी आपने जो डायग्राम उसकी बात करूँ चार नंबर का था, यानी फ्रंट साइड प्लान। इसके बाद में बात करूँ डायमेंशन है, डायमेंशन एक नंबर का था और इसकी सफाई एक नंबर, छः नंबर की तो ये हो गई। बात करूँ आगे तो इसमें हाँ पहले ये फ्रंट की बात करें, देख लो फ्रंट का काम आपका फ्रंट फ्रंट छः नंबर का था, फिर साइड छः नंबर का था और प्लान छः नंबर का था। तो छः नंबर में फ्रंट में लाइन वर्किंग यानी अगर आपने साइड अच्छे से बनाया तो उसके छः नंबर है, उसमें डायमेंशन रेखा खींचो उसका एक नंबर था, और उसमें जो नोट किया है यानी उसके नंबर लिखे हैं यानी कितने नंबर लिखे तो उसका एक नंबर है। और नीचे दे रखा है वही आपकी फ्रंट की बात तो फ्रंट वही है, चार नंबर का डायग्राम है, एक का डायमेंशन रेखा और एक का वो नाम वगैरह कितने माप है वो। और लास्ट का ये है आपका जो टॉप में वही है आपके चार नंबर एक एक, ठीक है। अब बात करें ये एक और आ रहा लास्ट में, तो इसमें देखो नोट सिंबल एंड लेआउट, यानी आपका जो लास्ट वाला आइसोमीटर है उसमें भी आपको थर्ड एंगल प्रोजेक्शन का प्रतीक चिन्ह बनाना था। क्या बनाना था? थर्ड एंगल प्रोजेक्शन का प्रतीक चिन्ह बनाना था। तो उस पर जो नोट करके लिखे है थर्ड एंगल प्रोजेक्शन यानी उसका नाम और थर्ड एंगल प्रोजेक्शन बना के सॉरी, तो उसका अगर वो बना के किस प्रकार बनेगा, पहले दो फिर चार फिर इससे ये मिल गया, फिर आपका दो से मिलेगा फिर चार से मिलेगा, ये अगर पे प्रतीक चिन्ह और बनाएंगे तो दो नंबर इस प्रकार, तो इस प्रकार टोटल आपका बीस नंबर का ये होगा। अब देखो आंसर किसकी, अब आंसर की में क्या है दोस्तों, देखो स्टार्ट करते हैं, ये लो, ये आपका पहले क्वेश्चन का आंसर है बॉल पिन हैमर, जो देखो आपके इस पेपरों में से उठा के मैं यहाँ ला के रखा हूँ, कुछ भी नहीं किया हुआ हूँ। तो आपका बॉल पिन हैमर था, इसमें पिक के हैंडल चिक के आई होल, ये पूरे नाम है। तो अगर आपने इस प्रकार बना के आए हो तो आपके पाँच नंबर पक गए, क्योंकि पहला क्वेश्चन दो नंबर, दो क्वेश्चन थे पाँच पाँच तो दो थे। दूसरा आपका ये देखो दोहरा सिरा स्पिनर, डबल एंडिंग स्पिनर, देखो दोस्तों पहले से मोस्ट लगा रखा है और मैंने आपके फ्रेंड स्केच में जो क्लास थी डाली थी उस क्लास में एक क्वेश्चन बताया दोस्तों, ये भी देखो बहुत इंपॉर्टेंट था, मैंने बताया आ गया। इसी प्रकार अब देखो ये दोनों आपके तीसरे गए, ये तो देखो फ्रंट ये आपका क्या है, यानी symbol of first angle projection. देखो आपके मैं वहीं पेपरों में से उठा के ला रहा हूँ, अलग से नहीं ला रहा हूँ दोस्तों, पहले भी मैंने आपको बताए थे। और दूसरा ये देखो थर्ड एंगल प्रोजेक्शन, यानी ये थर्ड एंगल प्रोजेक्शन का प्रतीक चिन्ह है, ये फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन का प्रतीक चिन्ह है। तो आपका देखो एक दो क्वेश्चन क्लियर हो चुके हैं। अब बात करो दोस्तों, ये आ गया आपका आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन। अगर आपने आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन का इस प्रकार का डायग्राम बनाया है, देखो बीच वाले बाकी पंद्रह है, फिर नीचे वाले पच्चीस की, पाँच पाँच इनकी, और बीस ये आ गई, बीस इधर वाली आ गई, और आपकी पंद्रह ये आ गई, पाँच ये आ गई। ठीक है दोस्तों, साथ ही इस चौथे के साथ आपको थर्ड एंगल का यानी ये प्रतीक चिन्ह और बना के आना था। अगर आपने इतना काम किया इन दोनों को ये ये, तो आपके बीस नंबर पक्के हैं, इन दो से आप पास हो जाओगे, किसी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी। अब आपका ये दो नंबर क्वेश्चन था, तो दो नंबर क्वेश्चन में देखो क्या था, दो नंबर क्वेश्चन इस प्रकार था, यहाँ पर आपको दिखाई नहीं दे रहा, मैं नीचे आपको दिखा देता हूँ, अभी अलग से और बनाया था। देखो ये रहा दो नंबर क्वेश्चन, तो दो नंबर क्वेश्चन में ये आ गई चौबीस, ये आ गई चौबीस एम एम। अब देखो इसमें मैंने इस वर्ताकार आकृति को भी ये मुझे हाथ से बनाता है, वैसे माप के बनाता है, मैंने अभी ऐसे तैयार किया है। और इसकी माप मैंने देखो ये मिसिंग लाइन थी, तो एक तो इसकी माप आ गई, इसकी आपको चौबीस ये थी, एक इस मिसिंग इस बीच वाले बाकी तो मिसिंग की माप ये दर्शा दी, तो इसमें उन्होंने जो मिसिंग रेखा थी वही दर्शानी थी। तो इसमें क्या था, आपके अलग अलग मार्क डिवाइड किए गए हैं जो हर प्रकार इस प्रकार है। तो मेरे हिसाब से किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी इस पेपर में। जिस बंदे ने देखो मेरे हिसाब से इस प्रकार पेपर हल किया है उसके पूरे से पूरे पेपर आएंगे। फिर भी अब आप अपना मिलान कर लो कि आपके एवरेज कितने क्वेश्चन करेक्ट हुए हैं कितने हुए। साथ में बताता हूँ कि अब आपके ड्राइंग के एग्जाम कंप्लीट हो चुकी है, प्रैक्टिकल तो प्रैक्टिकल का आज शाम को आपको पेपर हल कराएंगे और वो का वो पेपर कल आएगा। साथ ही अब आप डब्ल्यू सी और इलेक्ट्रीशियन थ्योरी की तैयारी में लग जाओ। इस चैनल के माध्यम से अब उनके ही वीडियो डाले जाएंगे, यानी थ्योरी के, और आपको रोज़ सो आपको सोलो पेपर हल कराएंगे, जिससे आपको एग्जाम में काफ़ी प्रॉफिट रहेगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। आपका कीमती समय देने के लिए तहे दिल से धन्यवाद।